हेलो दोस्तों, आज की वीडियो हम बात करेंगे kabaddi गेम के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे kabaddi ग्राउंड की measurement के बारे में, rule and regulation, types of kabaddi, और इसके साथ साथ देखेंगे kabaddi के और कौन से नाम होते हैं और kabaddi की कौन सी फेडरेशन है नेशनल और इंटरनेशनल, इसके बारे में देखेंगे। नंबर ऑफ प्लेयर कितने होते हैं, टाइमिंग कितनी होती है और Time Out कितने मिलते हैं, मैच कैसे स्टार्ट होता है, बोनस लाइन क्या होती है, Lona किससे कहते हैं, Result कैसे निकालते हैं और Tie हो जाए तो उसे कैसे ब्रेक करते हैं, कार्ड कितने होते हैं और इसके साथ साथ कितने ऑप्शन इस गेम में होते हैं। तो सारी की सारी जानकारी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और अगर आप इस सारी जानकारी देखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट एंड है। kabaddi मिट्टी और मैट पर खेलने जाने वाली गेम है। एक प्लेयर सीमित समय में दूसरे टीम के इलाके में जाकर जितने प्लेयर को टच कर देता है और वापस अपने इलाके में आ जाता है, उस प्लेयर को उतने ही पॉइंट मिलते हैं और एंड टाइम में जिस भी टीम के ज़्यादा पॉइंट होते हैं वो टीम विनर हो जाती है। kabaddi गेम का जन्मदाता भारत है। kabaddi का जन्म तमिलनाडु स्टेट में माना जाता है। तो अब हम देखते हैं kabaddi ग्राउंड की measurement क्या होती है। ग्राउंड की measurement का हम टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं। मैन kabaddi ग्राउंड की measurement डिफरेंट होती है और वुमेन ग्राउंड की measurement डिफरेंट होती है। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे जो मैन होते हैं उसकी ग्राउंड की measurement क्या होती है। सबसे पहले दोस्तों ये होती है सेंटर लाइन, हम इसे मिड लाइन कहते हैं, इसे हम मिड लाइन कहते हैं। और ये जो लाइन होती है हम इसे वॉक लाइन कहते हैं और इसके पीछे होती है बोनस लाइन और इस लाइन को हम कहते हैं एंड लाइन और इस एरिया को हम लॉबी कहते हैं और इसके पीछे होते हैं सिटिंग ब्लॉक्स। सबसे पहले हम इसकी measurement आइए वो देखते हैं क्या होती है। दोस्तों इसकी जो लेंथ होती है वो होती है तेरह मीटर, मेंस में हम बात कर रहे हैं, तेरह मीटर इसकी होती है लेंथ और यानी कि इसकी लंबाई होती है तेरह मीटर और इसकी चौड़ाई देखें तो वो होती है दस मीटर। उसके बाद हम देखें वॉक लाइन जो होती है दोस्तों, जो मिड लाइन से होती है 3.75 मीटर और इसके पीछे एक मीटर होती है बोनस लाइन और बोनस लाइन से एंड लाइन की जो दूरी होती है वो होती है 1.75 मीटर। इसके साथ हम मिड लाइन से जो एंड लाइन है उसकी अगर दूरी देखें तो वो होती है 6.50 मीटर। इसके साथ हम मिड लाइन से जो हमारी बोनस लाइन है अगर उसकी दूरी देखें तो वो होती है 4.75 मीटर। तो दोस्तों एग्जाम में ये छोटे छोटे से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और याद करना है ये इसकी जो measurement है वो क्या होती है। और जो लॉबी होती है दोस्तों, लॉबी की जो चौड़ाई होती है वो होती है एक मीटर और इसके साथ जो हमारे सिटिंग ब्लॉक होते हैं वो एंड लाइन से दो मीटर पीछे लगाए जाते हैं और इसकी जो चौड़ाई होती है वो होती है एक मीटर और इसकी जो लंबाई होती है वो होती है आठ मीटर। तो दोस्तों ये होती है इसकी डिमेंशन, ये होती है इसकी measurement. और इस साइड जो सिटिंग ब्लॉक होते हैं उसमें छः प्लेयर हमारे बैठते हैं, उसकी गिनती इस साइड होती है one two three four five six, ऐसे उसकी एक सीरीज चलती है, ऐसे हमारे प्लेयर इधर बैठते हैं। तो ये था मैन की जो ग्राउंड है। अब हम देखते हैं जो वुमेन की ग्राउंड होती है उसकी क्या measurement होती है। दोस्तों इसकी जो लेंथ होती है, इसकी जो लंबाई होती है वो होती है 12 मीटर और इसकी जो चौड़ाई होती है वो होती है 8 मीटर। और मिड लाइन से जो हमारी वॉक लाइन होती है उसका जो डिस्टेंस होता है वो होता है 3 मीटर। और इसके पीछे होती है बोनस लाइन, ये होता है 1 मीटर। उसके पीछे जो होती है एंड लाइन, ये डिस्टेंस होता है 2 मीटर। और मिड लाइन से जो एंड लाइन की दूरी होती है वो होती है 6 मीटर। और मिड लाइन से जो हमारा बोनस लाइन की दूरी होती है वो होती है 4 मीटर। और जिसके लॉबी होती है वो सेम ही रहती है। इसके साथ जो सिटिंग पोजीशन होती है उसका जो डिस्टेंस है एंड लाइन से वो 2 मीटर और चौड़ाई 1 मीटर। और इसका जो लंबाई होती है और ये कम हो जाती है, ये होती है 6 मीटर, उसमें 8 थी, इसमें 6 मीटर रह जाती है। तो बाकी सारा सेम ही स्ट्रक्चर रहता है। kabaddi की फेडरेशन की बात करें तो सबसे पहले फेडरेशन kabaddi की बनी थी, उसका नाम था के एफ आई और फुल फॉर्म है इसकी kabaddi federation ऑफ इंडिया। और ये बनी थी 1950 में बनी थी और इसका हेडक्वार्टर था कोलकाता। और इसके साथ हम इंटरनेशनल फेडरेशन की बात करें उसे हम कहते हैं आई के एफ यानी कि इंटरनेशनल kabaddi federation. और ये बनी थी 2004 में और इसका हेडक्वार्टर है जयपुर राजस्थान में। अब हम देखते हैं kabaddi के और कौन-कौन से नेम है, यानी कि kabaddi को अदर अदर स्टेट अदर स्टेट में कौन-कौन से नाम से पुकारा जाता है। तो चलिए हम एक एक करके इसे देखते हैं। पहले हम तमिलनाडु से शुरू करेंगे क्योंकि जन्म तमिलनाडु का ही माना जाता है। और तमिलनाडु में kabaddi को हमको कहते हैं चू डूडू। इसी तरह महाराष्ट्र में kabaddi का नाम है हू तूतू। इसी तरह केरला में इसे कहते हैं हे डूडू। उत्तर प्रदेश में नॉर्थ एरिया साइड में हम इसे kabaddi ही कहते हैं। और इसके साथ हम पाकिस्तान की बात करें तो उसमें ही हम kabaddi ही कहते हैं। नेपाल में इसे डूडू कहते हैं, श्रीलंका में इसे गुडू कहते हैं, बांग्लादेश में इसे हू डूडू कहते हैं। और अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ kabaddi, यानी कि जो kabaddi होती है वो कितनी टाइप्स की होती है। हम कुछ खास kabaddi की बात ही करेंगे जो ज़्यादातर खेली जाती है। सबसे पहले है Gaminee kabaddi, सेकंड है Sanjeevani kabaddi, थर्ड है Amar Kabaddi और फोर्थ नंबर पे आती है पंजाबी स्टाइल kabaddi. सबसे पहले हम देखेंगे Sanjeevani kabaddi क्या होती है, आइए उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। इसमें क्या होता है, इसमें जब विरोधी टीम का एक प्लेयर आउट हो जाता है तो पहली टीम का एक प्लेयर जिंदा हो जाता है। तो इसी तरह ये गेम खेली जाती है। kabaddi की ये गेम 40 मिनट की होती है और इसमें दो हाफ होते हैं, 20-20 मिनट के दो हाफ इसमें होते हैं। गेम में 7 प्लेयर खेलते हैं एक टीम में। और सेकंड नंबर पे आता है Gaminee kabaddi और गेम में 7 प्लेयर होते हैं। जब इसमें एक टीम का कोई प्लेयर आउट हो जाता है वो तब तक वापस नहीं आ सकता जब तक उसकी पूरी टीम आउट वो नहीं हो जाती।
और दोस्तों इसमें किसी भी तरह टाइम की लिमिट वो नहीं होती। नेक्स्ट हम पंजाबी स्टाइल kabaddi, जिसे हम सर्कल kabaddi भी कहते हैं, ये पंजाब स्टेट में बहुत मशहूर kabaddi है। इसमें क्या होता है, इसमें एक सर्कल ड्रॉ किया जाता है जिसका डायमीटर होता है बाई मीटर, यानी कि 72 फीट का डायमीटर होता है। और इसमें सेंटर में दो मिट्टी की डेरी बना दी जाती है जिसकी आस में दूरी होती है सिक्स मीटर। और इसी सिक्स मीटर के बीच से गुजरकर प्लेयर वो जाता है और ओपोनेंट जो टीम होती है चार पांच प्लेयर खड़े होते हैं और किसी को एक को टच करके वो आ जाता है। और इस गेम में एक ही प्लेयर को टच करना होता है। इसमें एक प्लेयर दूसरे प्लेयर को सिंगल सिंगल ही पकड़ता है और तीस सेकंड का इसमें टाइम मिलता है। और प्लेयर को टच करके जो भी बास आ जाता है, जो मिट्टी की डेरी होती है उसमें बीच में जो लाइन होती है अगर उसे टच कर देता है तो उसे एक पॉइंट मिलता है। तो ऐसे ये पंजाब क्षेत्र में ये गेम बहुत मशहूर है, ये ऐसे पंजाबी स्टाइल kabaddi खेली जाती है और ये मिट्टी पे खेले जाने वाली गेम है। तो, तो वीडियो आपको अच्छी लग रही है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है तो दोस्तों प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं, आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब हम देखते हैं कितने प्लेयर होते हैं, कितनी टाइमिंग होती है और कितने Time Out इसमें मिलते हैं। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों प्लेयर कितने होते हैं। दोस्तों kabaddi गेम में बारह प्लेयर होते हैं। इसमें सात प्लेयर प्लेइंग प्लेयर होते हैं, यानी कि वो प्ले करते हैं, खेलते हैं, और पांच इसमें होते हैं Substitution प्लेयर होते हैं जो बाहर बैठते हैं। अगर किसी प्लेयर की इंजरी हो जाती है, किसी चोट लग जाती है या कोई फाउल कर देता है तो उसकी प्लेयर पे जो Substitution बाहर बैठा है वो आन के गेम प्ले करता है, वो खेलता है। तो इसलिए टोटल प्लेयर होते हैं बारह, प्लेइंग करते हैं सात और बाहर बैठते हैं पाँच। टाइमिंग की हम बात करें तो दोस्तों मैन और वुमेन से टाइम भी डिफरेंस होता है। सबसे पहले हम मैन की बात करें तो दोस्तों मैन में चालीस मिनट होते हैं और दो हाफ इसमें होते हैं, बीस बीस मिनट के दो हाफ मिलते हैं। एक हाफ बीस मिनट का, बीच में पाँच मिनट की ब्रेक होती है और फिर से बीस मिनट का हाफ उसे मिलता है। टोटल चालीस मिनट का मैच होता है। और वुमेन्स की हम बात करें तो उसमें तीस मिनट का टाइम मिलता है गेम में, उसमें भी दो हाफ होते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट के दो हाफ होते हैं और बीच में पाँच मिनट का में भी ब्रेक मिलता है। और Time Out की हम बात करें तो हर एक हाफ में दो Time Out मिलते हैं तीस तीस सेकंड के। और Time Out दोस्तों कप्तान, कोच या एनी प्लेयर कोई भी वो Time Out ले सकता है। और दोस्तों Time Out के दौरान अगर कोई प्लेयर ग्राउंड को छोड़ देता है तो ओपोनेंट टीम को एक पॉइंट मिलता है। और इसके अलावा मैच के दौरान किसी प्लेयर को इंजरीज आ जाती है या ग्राउंड की measurement खराब हो जाती है तो उस समय जो ऑफिशियल्स यानी कि जो अंपायर, जो रेफरी होते हैं वो Time Out ले सकते हैं और इसे हम ऑफिशियल Time Out कहते हैं। तो अब हम देखते हैं दोस्तों गेम स्टार्ट कैसे होती है। दोस्तों kabaddi की गेम टॉस से स्टार्ट की जाती है और जो भी प्लेयर टॉस जीता है वो डिसाइड करता है कि उसने पहले रेड करनी है या वो कोर्ट लेगा, यानी कि वो डिफेंस करेगा या रेड करेगा। इसके अलावा दोस्तों पहले हाफ में जिस भी टीम में पहले रेड की होती है, सेकंड हाफ में उसकी ओपोनेंट टीम पहले रेड वो करती है।
अब हम देखेंगे इस गेम में रूल और रेगुलेशन वो क्या होते हैं। चलिए एक एक करके हम इसे देखते हैं। सबसे पहला रूल होता है एक टाइम पे एक ही प्लेयर वो रेड करेगा। और सेकंड रूल है उसने कंटिन्यू kabaddi kabaddi बोलना होता है। अगर वो बीच में छोड़ देता है तो उसे बासवे दिया जाता है, ओपोनेंट टीम को एक पॉइंट मिलता है। प्लेयर के पास यूनिफॉर्म यानी कि उसी ड्रेस होनी चाहिए। डिफेंस का कोई भी प्लेयर बालों से और कपड़ों से खींचातानी नहीं कर सकता। kabaddiplayer के हाथ में कड़ा, अगर अमृत है तो कृपान, गले में चैन और इसके अलावा हाथ में कोई जो जिसे चोट लग सकती है ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि ओपोनेंट प्लेयर के चोट लग सकती है तो इसलिए इसे उतार दिया जाता है।
रिंग है कोई।
जहां इसे उतारना पड़ता है, अगर नहीं उतारना है तो वो नहीं खेल सकता। और किसी भी तरह का बॉडी में ऑयल, क्रीम, पाउडर या ऐसे सॉफ्ट सब्सटेंस वो नहीं लगा होना चाहिए। तो अगर kabaddi का मैच मैट में हो रहा है तो उसके शूज़ कंपलसरी वो होते हैं। नेक्स्ट हम रूल देखेंगे दोस्तों, मान लो कोई प्लेयर है, अगर वो इधर से रेड करने जा रहा है, रेड टच करने से पहले टच करने से पहले वो इस लाइन को अगर टच करेगा तो वो फॉल हो जाता है। और जो भी प्लेयर इधर गया है दोस्तों, ये प्लेयर अगर इधर खड़ा है, अगर इसने इस प्लेयर को किसी को भी टच कर दिया और उसके बाद जो जो हमारी लॉबी होती है वो स्ट्रगल के लिए ओपन हो जाती है। इसके बाद ये प्लेयर इधर को भी जा सकता है और इस साइड जो लाइन होती है अगर इस साइड को भी टच करेगा ये भी पॉइंट उसे मिल जाएगा, ये ओपन हो जाती है, लॉबी स्ट्रगल के टाइम ओपन हो जाती है। और नेक्स्ट रूल है वो दोस्तों, इधर से प्लेयर रेड करने जा रहा है दोस्तों, ये होती है वॉक लाइन, इससे टच करना बहुत ज़रूरी होता है। अगर कोई भी प्लेयर प्लेयर को टच करे बिना और इस लाइन को अगर टच करने बिना आता है, दूसरी बार आ सकता है,
लेकिन तीसरी बार उनको।
डू एंड डाई की सिचुएशन वो हो जाती है, उन्हें किसी भी प्लेयर को टच करना वो कंपलसरी हो जाता है। इसे हम डू एंड डाई की सिचुएशन कहते हैं। और नेक्स्ट दोस्तों, हमारा जो रेडर वो जाता है, अगर उसने तीन पॉइंट एक साथ ले लिए है तो उसे सुपर रेड वो कहा जाता है। और नेक्स्ट हम देखें जो हमारा रेडर गया है, अगर इसने दस पॉइंट ले लिए तो हम उसे सुपर टेन उसे हम कहते हैं। और इसी तरह हम डिफेंस की बात करें, जो अगर उसने लगातार पाँच पॉइंट ले लिए है तो उसे हाई फाइव हम कहते हैं। इसी तरह हम देखें जो हमारे डिफेंसर होते हैं, मान लीजिए इधर तीन ही रह गए हैं और तीनों ने एक रेडर को पकड़ लिया है तो इसको हम कहते हैं सुपर टैकल, इसे हम कहते हैं। और इसके साथ हम देखें दोस्तों, किसी ने बोनस भी ले लिया है, उसके बाद अगर कोई भी प्लेयर को टच करता है, टच करने के बाद अगर मिड लाइन का क्रॉस कर जाता है तो इस सिचुएशन में उसको एक तो बोनस भी मिलेगा, उसके साथ जितने प्लेयर को उसने टच किया है उसका पॉइंट भी उसे मिलता है। अब हम देखते हैं Lona क्या होता है। दोस्तों kabaddi मैच में Lona मिलता है दोस्तों, जब भी हमारा ओपोनेंट प्लेयर के सभी के सभी जो खिलाड़ी होते हैं वो बाहर हो जाते हैं, उसको हम Lona कहते हैं। इसमें क्या होता है, ओपोनेंट प्लेयर को दो पॉइंट मिलते हैं एक्स्ट्रा, क्योंकि ये पूरी की पूरी टीम अभी बाहर चली गई है, क्योंकि इसे आउट कर दिया गया, एक एक करके इसे आउट कर दिया गया और इस टीम को मिलेंगे दो पॉइंट एक्स्ट्रा। और इसके साथ साथ बाहर गई टीम के पास सिर्फ 10 सेकंड होते हैं वापस आने के लिए। अगर वो 10 सेकंड के अंदर वापस नहीं आती तो एक टेक्निकल पॉइंट इस टीम को और मिलेगा। और इसके बाद बाहर गई टीम अगर एक मिनट तक वापस नहीं आ रही तो दोस्तों इस टीम को ही विनर घोषित कर दिया जाता है। तो अब हम दोस्तों देखते हैं Bonus Point कैसे लिया जाता है। बोनस लेने के लिए कम से कम ओपोनेंट टीम में छः प्लेयर होना बहुत ज़रूरी होता है। अगर छः प्लेयर से कम है तो बोनस नहीं मिलेगा, अगर छः से ज़्यादा है या छः है तो बोनस मिल जाएगा। तो अब हम देखते हैं बोनस कैसे मिलता है। जब भी हमारा प्लेयर रेड करने जाता है, बोनस लाइन को ही जो भी प्लेयर हमारा टच करता है तो उसे बोनस मिलता है। इसमें कंडीशन क्या होती है ये वो देखते हैं। एक पैर उसका बोनस लाइन के ऊपर होता है, दूसरा पैर का कांटेक्ट उसका इस एरिया से टूटना चाहिए, यानी कि वो हवा में उसका पैर होना चाहिए। जब तक उसका कांटेक्ट इस एरिया से नहीं टूटेगा वो बोनस नहीं माना जाता। या तो वो आगे चल के आ जाए वापस, या अगर इधर से ही वापस आना है तो दोस्तों एक पाँव उसका इस साइड होगा और दूसरे का पाँव का कॉन्टैक्ट इस सरफेस से टूटना चाहिए, तो उसे बोनस माना जाता है। अब हम दोस्तों देखते हैं Result कैसे अनाउंस किया जाता है और Tie अगर हो जाए तो कैसे ब्रेक की जाती है। दोस्तों 40 मिनट के खेल में जो भी हमारी टीम ज़्यादा पॉइंट लेती है वो इस गेम में विनर घोषित की जाती है। Tie कैसे ब्रेक की जाती है आइए उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। Tie ब्रेक करने के लिए दोस्तों दोनों टीमों को पाँच पाँच रेड दिए जाते हैं। मान लो ये एक टीम है, ये बी टीम है, इनको पाँच रेड दिए जाएंगे, उनको भी पांच रेड दिए जाएंगे। तो इस तरह हम Tie उसकी ब्रेक कर जाते हैं। और, और इसके साथ साथ दोस्तों इसमें रेड कैसे डिसाइड की जाती है, इसमें रेड डिसाइड की जाती है जिसने टॉस जीता है। पहले हाँ में जिसने रेड पहले की थी वही टीम इसमें पहले रेड करेगी, तो ऐसे इसमें स्टार्टिंग की जाती है। अब मान लीजिए दोनों की Tie फिर से हो गई है, दोनों ने पाँच पाँच बराबरी हो गई है, फिर से अगर बराबरी हो जाए तो अब हम क्या करेंगे, अगर फिर से Tie हो जाए तो दोस्तों हम फिर से उसके बाद हम टॉस करते हैं। जो भी टॉस जीतती है टीम उसे रेड करने का एक मौका दिया जाता है और इस रेड को हम गोल्डन रेड कहते हैं। मान लीजिए जे टीम रे टॉस जीत गई है, अब जे रेड करेगी, अगर जे तो पकड़ी गई तो जे टीम जीत जाएगी, अगर जे प्लेयर नहीं पकड़ा गया, अगर वापस आ गया तो जे टीम जीत जाएगी। तो ऐसे हम Tie एंड में ब्रेक करते हैं। और इसमें इंपॉर्टेंट कुछ ये होता है, जो हमारी बॉक लाइन होती है इसको ही हम बोनस लाइन वो मान लेते हैं। अगर मान लीजिए किसी ने इसको भी क्रॉस कर लिया है तो इसमें भी Tie के समय में किसी प्लेयर को वो भी पॉइंट मिलता है।
यानी कि वॉक लाइन को ही बोनस लाइन मान लिया जाता है। अब बात करते हैं हम इसमें जो कार्ड होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं, वो कैसे दिए जाते हैं। तो दोस्तों इसमें मेनली तीन टाइप्स के कार्ड होते हैं, ग्रीन, येलो और रेड। ग्रीन दोस्तों होता है वार्निंग के लिए। अगर किसी प्लेयर को सेकंड कार्ड Yellow card मिलता है तो दोस्तों उसे सस्पेंशन दिया जाता है, दो मिनट के लिए उसे सस्पेंड किया जाता है गेम से। और Red card अगर किसी प्लेयर को मिलता है तो या तो वो गेम से बाहर हो जाता है या पूरा टूर्नामेंट से ही बाहर उसे कर दिया जाता है। अब हम बात करते हैं ऑफिशियल्स कितने होते हैं इसमें। तो दोस्तों मेनली इसमें छह ऑफिशियल्स होते हैं। एक होता है रेफरी, दो होते हैं अंपायर, एक होता है स्कोरर और दो होते हैं इसमें असिस्टेंट स्कोरर। ये थी आज की वीडियो। वीडियो आपको अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिला तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं। आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत होती है, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए ऐसे और भी बढ़िया अच्छी वीडियो आपके लिए बनाता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ।